बच्चों, आज मैं आपसे कक्षा 11 व्यवसाय अध्ययन के अध्याय 11 अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के बिंदु, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का अर्थ व कारणों पर चर्चा करूंगा। आइए प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले तो हम व्यापार और व्यवसाय को देखते हैं। देखिए, व्यापार और व्यवसाय दोनों अलग-अलग हैं। कई लोग इन दोनों को एक मानकर चलते हैं, जबकि व्यापार तो होता है वस्तुओं और सेवाओं का क्रय विक्रय। किस दृष्टि से? लाभार्जन के लिए, लाभ प्राप्त करने के लिए वस्तुओं और सेवाओं का जो क्रय विक्रय किया जाता है वह व्यापार कहलाता है। जबकि व्यवसाय में व्यापार भी सम्मिलित होता है। इसके अलावा अन्य क्रियाएं जैसे उत्पादन, वितरण, विपणन, विज्ञापन, ये भी सम्मिलित होते हैं। यानी व्यवसाय जो है वह एक विस्तृत शब्द है, जबकि व्यापार एक सीमित शब्द है। अब जो व्यापार है इसको हम दो भागों में बांटते हैं, जिसके बारे में हमने पिछले अध्याय में भी पढ़ा था। एक होता है आंतरिक व्यापार और एक होता है बाह्य व्यापार। इसके बारे में हमने विस्तार से चर्चा की। इस अध्याय में हम बाह्य व्यापार यानी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर चर्चा करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्या होता है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार क्यों किया जाता है, किन कारणों से होता है, आइए इसे देखते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय या व्यापार का अर्थ, एक देश की सीमा के बाहर जाकर जब विनिर्माण कार्य, उत्पादन कार्य व वस्तुओं का आयात निर्यात किया जाता है तो वह अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय कहलाता है। कोई देश अपनी सीमाओं से बाहर विनिर्माण एवं व्यापार करता है तो उसे अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय कहते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में क्या शामिल है? आयात, निर्यात और पुनः निर्यात। ये अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सम्मिलित होते हैं। वस्तुओं का आयात करना, वस्तुओं का निर्यात करना, पुनः निर्यात करना, ये इसके अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में शामिल है वस्तुओं में। और सेवाओं के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में यात्रा, पर्यटन, संप्रेषण, बैंकिंग, इत्यादि सम्मिलित होते हैं। ये सेवाओं के संदर्भ में है और यह वस्तुओं के संदर्भ में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार है। और व्यवसाय में दूसरे देश में जाकर निवेश करना, देखिए व्यवसाय में क्या है, अगर आप अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के संदर्भ में इसे देखेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय दूसरे देश में जाकर उत्पादन कार्य करना, वहां पर निवेश करना। अब निवेश कैसे कर रहे हैं आप, प्रत्यक्ष निवेश है या किसी अन्य प्रकार से है, संयुक्त उपक्रम वहां पर स्थापित करना, लाइसेंसिंग के माध्यम से वहां पर कार्य करना, फ्रेंचाइजिंग के माध्यम से कार्य करना, ये सभी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के अंग हैं। आइए इन्हें और देखते हैं। यह वह व्यावसायिक क्रिया है जो राष्ट्र की सीमाओं के पार की जाती है। इसमें न केवल वस्तु एवं सेवाओं का ही व्यापार सम्मिलित है, बल्कि पूंजी, व्यक्ति, तकनीक, बौद्धिक संपत्ति जैसे पेटेंट, ट्रेडमार्क, ज्ञान व कॉपीराइट का आदान प्रदान भी होता है। देखिए अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में क्या है, केवल व्यापार ही नहीं है, बल्कि पूंजी, व्यक्ति, तकनीक, टेक्नोलॉजी, बौद्धिक संपदा जैसे पेटेंट, ट्रेडमार्क, ज्ञान और कॉपीराइट का भी आदान प्रदान सम्मिलित होता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वस्तुओं का आयात एवं निर्यात ऐतिहासिक रूप से अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का महत्वपूर्ण भाग रहा है। देखिए जो प्राचीन मान्यता थी, प्राचीन जो मान्यता थी वह यह थी कि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय है, इसमें अधिकांश हिस्सा, जो ये हिस्सा है, यह हिस्सा किसका है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का, और वह भी वस्तुओं का, वह भी किसका, वस्तुओं का। वस्तुओं का जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार किया जाता है उसका हिस्सा ज्यादा होता है। अन्य जो है, चाहे वो सेवाएं हो या अन्य जो गतिविधियां हैं, उनका हिस्सा कम होता था। लेकिन अब जो मान्यता है उसके अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में वस्तुओं का हिस्सा, साथ ही साथ सेवाओं का हिस्सा भी बढ़ता जा रहा है, वह अन्य गतिविधियों का हिस्सा भी इसमें बढ़ा है। यह वर्तमान में यह अवधारणा है कि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में वस्तुओं और सेवाओं का जो आयात निर्यात किया जाता है, वस्तुएँ और सेवाएँ जो एक दूसरे देशों में भेजी जाती है, प्राप्त की जाती है, उनके साथ साथ अन्य गतिविधियों का भी महत्वपूर्ण स्थान है। सेवाओं का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जैसे अंतर्राष्ट्रीय यात्रा एवं पर्यटन, परिवहन, संप्रेषण, बैंकिंग, भंडारण, वितरण, विज्ञापन काफ़ी अधिक बढ़ गया है। यह अब बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। संप्रेषण, तकनीक, आधारगत ढांचा आदि के विकास के कारण यह संभव हो पाया है। और इसका क्यों इतना रोल बढ़ा है, इसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है संप्रेषण के साधनों का विकास होना, टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट होना और जो हमारा आधारभूत ढांचा है उसका मजबूत होना और तेजी से विकसित कर जाना इसका महत्वपूर्ण कारण है। नए नए संप्रेषण के माध्यम एवं परिवहन के तीव्र व अधिक सक्षम साधनों के विकास के कारण आज विभिन्न देश एक दूसरे के नज़दीक आ गए हैं। संप्रेषण के साधनों और परिवहन के साधनों में जो विकास हुआ है तेज गति से, उसके कारण दूर स्थित देश भी अब काफ़ी नज़दीक आ गए हैं। उनमें अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ा है, उनके बीच व्यवसाय भी बढ़ा है, उनके बीच व्यापार संभव हो पाया है। जो देश दूरी पर स्थित थे, जहां पर व्यापार करना असंभव था, व्यवसाय किया जाना असंभव था, संप्रेषण के साधनों और परिवहन के साधनों के कारण अब वहां पर व्यापार और व्यवसाय आसानी से किया जाने लगा है। आगे देखते हैं बच्चों, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कारण। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय क्यों किया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार क्यों किया जाता है, इसके महत्वपूर्ण कारकों को हम देखते हैं। देखिए, हर देश में जो देश है उसमें उत्पादन के साधन, जो उत्पादन के संसाधन हैं वो पर्याप्त मात्रा में हों, यह संभव नहीं है। पर्याप्त मात्रा में हो यह संभव नहीं है, यह असंभव होता है। हर देश में सारे प्रकार की वस्तुओं का उत्पादन हो यह असंभव होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर ईरान है, वहां पर ऑयल पाया जाता है, वहां पर तेल, पेट्रोलियम पदार्थ बहुत अधिक मात्रा में है और हमारे देश में खाद्यान्न उपलब्ध है। ईरान केवल पेट्रोलियम पदार्थों पर निर्भर रहे, वह पेट्रोलियम पदार्थ से अपनी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। किस प्रकार करता है? वह अपने जो ऑयल है वह अन्य देशों को देता है जहां पर उसकी कमी है। वह पेट्रोलियम पदार्थ भारत जैसे देशों को देता है और भारत जैसे देशों से वह अपने देश के लिए क्या प्राप्त करता है? खाद्यान्न प्राप्त करता है।
इस प्रकार भारत भी अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए वहाँ से पेट्रोलियम पदार्थ प्राप्त करता है और अपने यहाँ उपलब्ध अधिक खाद्यान्न को उस देश को देता है। इसी प्रकार किसी अन्य देश में उत्पादित वस्तु को भारत प्राप्त करता है, भारत अपने यहाँ उत्पादित वस्तु वहाँ पर प्रदान करता है। इस प्रकार जिन वस्तुओं का उत्पादन देश नहीं कर पाते वो दूसरे देशों से मंगाते हैं और अपने यहाँ पर उत्पादित वस्तुओं को दूसरे देशों में भेजते हैं। यह है प्राकृतिक संसाधनों का असमान वितरण। इसके कारण भी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ा है। साथ ही साथ उत्पादन के जो विभिन्न कारक हैं उनका भी असमान वितरण अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का प्रमुख कारण रहा है। आइए इसे देख लेते हैं। देश अपनी आवश्यकता की सभी वस्तुओं का भली प्रकार से एवं सस्ते मूल्य पर उत्पादन नहीं कर सकते। देखिए, सभी वस्तुओं का वो उत्पादन करें यह संभव नहीं है, साथ ही साथ सस्ते मूल्य पर उत्पादन करें यह भी संभव नहीं हो पाता है। प्राकृतिक संसाधनों का असमान वितरण अथवा उनकी उत्पादकता में अंतर के कारण एक देश अपनी आवश्यकता की सभी वस्तुओं का उत्पादन करने में सक्षम नहीं हो पाता, नहीं हो सकता। देखिए, किसी देश में कच्चा माल, कच्चे माल की प्रचुरता है, कच्चे माल की तो क्या है, प्रचुरता है, लेकिन वहां पर श्रम महंगा है, वहां पूंजी का अभाव है, तो वह इस कच्चे माल से उपयोगी वस्तु में बदलाव नहीं कर सकते। अब उन्हें अपने इस कच्चे माल को किसी अन्य देश को देना पड़ता है, जहां पर वो इससे वस्तुओं का निर्माण कर सकते हैं सस्ते मूल्य पर। तो ये जो असमान वितरण है प्राकृतिक संसाधनों का, यह भी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का कारण बना है। कई देश ऐसे हैं जहां पर श्रम प्रचुरता में है, लेकिन वहां पर पूंजी नहीं है, वहां पर कच्चे माल का अभाव है, वहां पर मजदूर तो कम पैसों में उपलब्ध हो जाते हैं, वहां पर काम करवाना तो बहुत सस्ता पड़ता है, लेकिन वहां पर कच्चा माल नहीं है, इस कारण से वहां पर कोई भी वस्तु का उत्पादन संभव नहीं हो पाता है। उत्पादन के विभिन्न साधन जैसे श्रम, पूंजी एवं कच्चा माल, जिनकी विभिन्न वस्तुओं एवं सेवाओं के उत्पादन के लिए आवश्यकता होती है, उन संसाधनों की उपलब्धता अलग-अलग देशों में अलग-अलग होती है। देखिए, अलग-अलग देशों में अलग-अलग संसाधनों की उपलब्धता। अभी हमने देखा ईरान में ऑयल उपलब्ध है, ठीक है, भारत में खाद्यान्न उपलब्ध है, और यहाँ पर पेट्रोलियम पदार्थ उपलब्ध नहीं है जिससे कि भारत अपनी पूरी आवश्यकता की पूर्ति कर ले। तो ये चीज़ें जो है, एक वस्तु की उपलब्धता और दूसरी की अनुपलब्धता, यही अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय को बढ़ावा देती है। विभिन्न सामाजिक, आर्थिक, भौगोलिक एवं राजनीतिक कारणों से विभिन्न राष्ट्रों में श्रम की उत्पादकता एवं उत्पादन लागत में भिन्नता का होना भी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय का प्रमुख कारण है, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख कारण है। देखिए, अलग-अलग देशों में अलग-अलग सामाजिक आर्थिक कारक होते हैं। वहां पर भौगोलिक जो रचना है वो अलग होती है। कहीं पर पहाड़ी क्षेत्र है, बर्फ अधिक होती है, वहां पे फसलों का उत्पादन नहीं हो पाता। रेगिस्तान है, वहां पर खाद्यान्न फसलों का उत्पादन नहीं हो पाता और कहीं पर पेट्रोलियम पदार्थों का उत्पादन नहीं हो पाता। साथ ही साथ राजनीतिक कारण भी विभिन्न राष्ट्रों में जो श्रम की उत्पादकता है और जो वहां उत्पादन लागत है उसको प्रभावित करते हैं। इससे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार होता है। इस कारण भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बहुत अधिक होने लगा है। आइए आगे देखते हैं बच्चों। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्षेत्रीय श्रम विभाजन के कारण भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ा है। भारत, बांग्लादेश जैसे देशों में श्रम जो है आसानी से उपलब्ध हो जाता है और यहाँ पर श्रमिक कम पगार में भी काम करते हैं। तो ऐसी स्थिति में दूसरे देशों के जो व्यापारी है वो यहाँ पर उत्पादन कार्य करवाना पसंद करते हैं क्योंकि यहाँ श्रम सस्ता है। अमेरिका जैसे देशों में श्रम महंगा है। तो ये जो असमान श्रम विभाजन है, क्षेत्रीय श्रम विभाजन है, इसके कारण भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ रहा है। कोई एक देश अन्य देश की तुलना में श्रेष्ठ गुणवत्ता वाली वस्तुओं का कम लागत पर उत्पादन करने की स्थिति में हो सकता है। जैसे भारत है, यहाँ पर गन्ना प्रचुर मात्रा में होता है, तो यहाँ पर चीनी का उत्पादन बहुत अधिक मात्रा में होता है। अच्छी गुणवत्ता की चीनी यहाँ पर उत्पादित की जाती है। लेकिन कई ऐसे देश हैं जिनमें गन्ना नहीं होता, वो चीनी का उत्पादन नहीं कर पाते। तो ऐसी स्थिति में कई देश अन्य देशों की तुलना में अच्छी गुणवत्ता की वस्तुओं का निर्माण नहीं कर पाते। इससे भी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार बढ़ा है। भारत अपनी जो उत्पादित वस्तु है वह दूसरे देशों में, वह क्या करता है, दूसरे देशों को बेचता है और अपनी आवश्यकता की वस्तुएं दूसरे देशों से क्या है, मंगवाता रहता है। उपरोक्त कारणों से प्रत्येक देश के लिए उन वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन अधिक लाभप्रद रहता है जिसका वह अधिक कुशलतापूर्वक उत्पादन कर सकते हैं। अब हर देश हर वस्तु का कुशलतापूर्वक उत्पादन नहीं कर सकता। देखिए, सभी देश सक्षम नहीं है कि हर वस्तु का उत्पादन वो अपने देश में कर लें। कुछ देश किस वस्तु का उत्पादन अच्छी कुशलतापूर्वक कर सकते हैं, कम लागत में कर सकते हैं। कुछ लोग किसी अन्य वस्तु का उत्पादन कम लागत में कर सकते हैं, तो वो अपने देश में उत्पादित होने वाली वस्तुओं का ही उत्पादन करते हैं जो कम लागत पर उत्पादित की जा सकती हैं, और उन्हें उत्पादित करके अन्य देशों में भेजते हैं और अन्य देशों में उत्पादित वस्तुओं को और सेवाओं को अपने देश में मंगवाने का कार्य करते हैं। इससे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय भी चलता रहता है। शेष वस्तुओं को वह व्यापार के माध्यम से उन देशों से ले सकते हैं जो उन वस्तुओं का उत्पादन कम लागत पर कर सकते हैं। देखिए, एक देश है, एक देश है, वहां पर किसी ए वस्तु का उत्पादन करने पर दस रुपए खर्चा आता है, और जो दूसरा देश है उसमें चूंकि प्राकृतिक संसाधनों की कमी है, श्रम महंगा है, तो वहां पर उसी ए वस्तु के उत्पादन पर सौ रुपये खर्च हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में यहां पर जहां पर कम लागत में उत्पादन किया जा सकता है, आसानी से उत्पादन किया जा सकता है, वहां पर उत्पादन कार्य अधिकता में करवाया जाता है। एक देश का दूसरे देश से व्यापार का यही कारण है और इसी व्यापार को अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय कहते हैं। उत्पादन कम लागत में हो, अच्छी गुणवत्ता का हो, तो व्यापार आसानी से हो जाता है। देखिए, व्यापारी वहीं पर उत्पादित करना चाहता है जहां पर कम लागत में अच्छी क्वालिटी की वस्तुओं का निर्माण हो जाए। महंगी जहां पर लागत आती है वहां पर उत्पादन करवाने से व्यापारी बचते हैं, वहां से वस्तुओं का क्रय करने से वो बचते हैं। तो जहां पर सस्ती लागत है वहां से वो क्या करेंगे, वस्तु को क्रय करेंगे, वस्तुओं को क्या करेंगे, क्रय करेंगे। इसी प्रकार भारत में कई बीमारियों का जो इलाज है उसका खर्चा अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है। तो कई देशों के लोग यहाँ आकर स्वास्थ्य सेवाओं का लाभ प्राप्त करते हैं, क्योंकि भारत में स्वास्थ्य सेवाएं क्या है, सस्ती है। कई देशों में बहुत महंगी है। तो सस्ती जहाँ स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध होती है वहीं पर उन सेवाओं के लिए लोग आते हैं। तो इस प्रकार अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय चलता है। आगे देखते हैं बच्चों, घरेलू एवं अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में अंतर। यहाँ पर हम इन घरेलू व्यवसाय और अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के अंतर को कुछ बिंदुओं के आधार पर समझेंगे। देखिए, सारणी के रूप में समझना बहुत आसान होता है। आइए देखते हैं। क्रेता एवं विक्रेताओं की राष्ट्रीयता। देखिए बच्चों, घरेलू व्यवसाय में क्रेता और विक्रेता एक ही देश के होते हैं। वहां पर खरीदने वाला भी उसी देश का है और बेचने वाला भी उसी देश का है। जैसे भारत में खरीदने वाले भी भारतीय हैं और बेचने वाले भी भारतीय हैं और वो एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हैं, समझते हैं। वो एक दूसरे की आवश्यकता के बारे में, एक दूसरे की रुचि के बारे में पूरी जानकारी रखते हैं। घरेलू व्यावसायिक लेन देन में एक ही देश के व्यक्ति अथवा संगठन भाग लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में विभिन्न देशों की राष्ट्रीयता प्राप्त लोग व संगठन भाग लेते हैं और अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में अलग-अलग देशों के लोग और संगठन व्यवसाय में भाग लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में सभी के बारे में सारी जानकारी क्रेता के पास हो, विक्रेता के पास हो, यह संभव नहीं हो पाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करना थोड़ा कठिन हो जाता है। दूसरा है अन्य हितार्थियों की राष्ट्रीयता। देखिए, अन्य हितार्थी कौन? जो कि व्यवसाय से जुड़े होते हैं, जैसे आपूर्तिकर्ता, जैसे वित्तदाता, लेनदार, देनदार, उपभोक्ता, ये सभी एक व्यवसाय से जुड़े होते हैं। अनेकों दूसरे हितार्थी जैसे आपूर्तिकर्ता, कर्मचारी, मध्यस्थ, अंशधारक, साझेदार सामान्यतः एक देश के नागरिक होते हैं घरेलू व्यवसाय में। वो सभी एक दूसरे के बारे में पूरी जानकारी रखते हैं, चाहे वो अंशधारक हो, चाहे वो सामान आपूर्ति करने वाला हो, चाहे वह वित्त प्रदान करने वाला हो, चाहे वह कर्मचारी हो, चाहे वह मध्यस्थ हो, ये सभी एक दूसरे के बारे में पूरी जानकारी रखते हैं। जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में ये अलग-अलग देशों के हो सकते हैं। किसी व्यवसाय से जुड़े व्यक्ति, कोई चीन का हो सकता है, कोई अमेरिका का हो सकता है, कोई ईरान का हो सकता है, कोई ऑस्ट्रेलिया का हो सकता है और कोई भारत का हो सकता है। तो अलग-अलग जो हितार्थी हैं उनके अलग-अलग देशों में होने के कारण व्यवसाय करना अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में बहुत कठिन हो जाता है। अन्य दूसरे हितार्थी आपूर्तिकर्ता, कर्मचारी, मध्यस्थ, अंशधारक एवं साझेदार अलग-अलग देशों से होते हैं। तो ऐसी स्थिति में सभी के बारे में जानकारी प्राप्त करना और व्यवसाय करना बहुत कठिन होता है।
आधार उत्पादन के साधनों की गतिशीलता। देखिए, उत्पादन के जो साधन हैं, श्रम और पूंजी, वो एक देश में जब व्यवसाय किया जाता है, घरेलू व्यवसाय जब होता है, तब वह अधिक गतिशील होते हैं। आप एक श्रमिक को, एक जो श्रमिक है उसको ए राज्य से, जैसे हमारा राजस्थान है मान लीजिए, राजस्थान से इस व्यक्ति को उत्तर प्रदेश भेजना है तो आसानी से यहाँ पर जा सकता है। इसके आने जाने पर किसी प्रकार का कोई व्यवधान नहीं होगा। हम हमारी पूंजी को राजस्थान से, हमारे पास पूंजी है, हम चाहें कि हम इस पूंजी को महाराष्ट्र में लगाएं, महाराष्ट्र के किसी उपक्रम में लगाएं, तो कोई किसी भी प्रकार की कठिनाई हमें नहीं होगी। लेकिन विभिन्न देशों के बीच जो ये उत्पादन के साधन हैं, श्रम व पूंजी, ये अपेक्षाकृत कम गतिशील होते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति के दूसरे देश में जाने के लिए वीजा, परमिट व कई अन्य प्रकार की जो है औपचारिकताएं वो पूरी करनी होती है। आप दूसरे देश में निवेश करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ कई औपचारिकताएं हैं जिसके कारण आप निवेश नहीं कर पाते। तो दूसरे देश में निवेश करते समय, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करते समय श्रम और पूंजी की जो गतिशीलता है वो कम हो जाती है। अगला है बाजार में ग्राहकों के स्वरूप में भिन्नता। देखिए, घरेलू बाजार में जो ग्राहक होते हैं उनका स्वरूप एक जैसा पाया जाता है, उनकी रुचि, उनके बारे में जानकारी प्राप्त करना बहुत आसान होता है। घरेलू व्यवसाय में ग्राहकों में समरूपता पाई जाती है, अपेक्षाकृत अधिक समरूपता पाई जाती है। जबकि जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार होता है उसमें अलग-अलग देशों में अलग-अलग भाषा होती है, अलग-अलग रीति रिवाज होते हैं, अलग-अलग प्राथमिकताएं होती है जिसके बारे में व्यवसायी को जानना होता है। चीन की भाषा अलग है, अमेरिका की अलग है, फ्रांस की अलग है। तो व्यवसायी के लिए अलग-अलग देशों की भाषा, वहाँ के रीति रिवाज, वहाँ की जो प्राथमिकताएं हैं उनको समझना बड़ा कठिन होता है। वहाँ का जो ग्राहक है वह अलग होता है, उसका व्यवहार अलग होता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में भाषा, प्राथमिकताओं, रीति रिवाजों आदि की भिन्नता के कारण समरूपता का अभाव रहता है। आगे देखते हैं बच्चों, व्यवसाय की प्रणालियों एवं व्यवहार में भिन्नता। देखिए, एक देश की सीमा के भीतर जो व्यवसाय किया जाता है तो वहां पर व्यवसाय की प्रणालियां और व्यवहार एक जैसा देखने को मिलता है। हमारे देश में जो व्यवसाय की पद्धति है, प्रणाली है, वो पूरे देश में एक जैसी है।
एक देश की सीमाओं के भीतर व्यवसाय की प्रणालियाँ एवं व्यवहार में अधिक समरूपता पाई जाती है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग अलग देशों में अलग अलग प्रणालियाँ होती है, अलग अलग व्यवसाय का व्यवहार देखने को मिलता है, तो उसकी जानकारी व्यवसायी को होनी चाहिए। विभिन्न देशों में व्यवसाय की पद्धतियाँ एवं व्यवहार भी भिन्न होते हैं और इसके कारण अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करना बहुत कठिन माना जाता है। राजनीतिक प्रणालियाँ एवं जोखिमें, देखिए जब घरेलू व्यवसाय में एक देश के अंदर की राजनीतिक प्रणाली प्रभावित करती है, क्योंकि हम जिस देश में घरेलू व्यवसाय कर रहे हैं, हम भारत में घरेलू व्यवसाय कर रहे हैं, तो भारत की जो राजनीतिक प्रणाली है उसके अनुरूप हम काम करते हैं और यहाँ पर जो जोखिमें हैं उन्हें ही हमें वहन करना होता है। एक ही देश की राजनीतिक प्रणाली व जोखिमों से वास्ता करना पड़ता है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अलग-अलग देशों में अलग-अलग राजनीतिक प्रणाली पाई जाती है। कहीं साम्यवाद है, कहीं समाजवाद है, कहीं पर लोकतंत्र है, कहीं पर पूंजीवाद है, कहीं पर तानाशाही है। तो वहाँ की राजनीतिक प्रणालियाँ अलग-अलग है, तो उनसे मुकाबला करना पड़ता है। साथ ही अलग-अलग देशों में अलग-अलग जोखिमें वहन करनी होती हैं। अलग-अलग देशों की राजनीतिक प्रणालियों के स्वरूप एवं जोखिमों की सीमा अधिक होती है, जो कभी-कभी अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में बाधक हो जाती है। अगला बिंदु है बच्चों, व्यवसाय संबंधित नियम एवं नीतियां। देखिए, जब घरेलू व्यवसाय किया जाता है देश के अंदर, तो पूरे देश में एक ही प्रकार के नियम, नीतियां, कर प्रणाली लागू होती है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यवसायी को अलग-अलग देशों के नियमों, वहां की कर प्रणाली, नीतियों के बारे में जानकारी होनी चाहिए। घरेलू व्यवसाय में एक ही देश के नियम, कानून, नीतियां व कर प्रणाली लागू होती है, जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में लेन देन पर बहुत से देशों के नियम, कानून, नीतियां, सीमा शुल्क एवं कोटा आदि लागू होते हैं। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय जब किया जाता है तो लेन देन किस प्रकार से होगा, इस पर बहुत से देशों के अलग-अलग नियम हैं। अलग-अलग देशों ने अलग-अलग नियम बनाए हुए हैं लेन देन के। उनको कानून भी सभी के अलग-अलग हैं, नीतियां भी सभी की अलग-अलग हैं और सीमा शुल्क एवं कोटा पद्धति भी अलग देशों में अलग-अलग पाया जाता है। तो इनकी जानकारी व्यवसायी को होनी चाहिए। व्यवसाय में प्रयुक्त मुद्रा, जब घरेलू व्यवसाय होता है तो उसी देश की मुद्रा में व्यवसाय किया जाता है। भारत में हम अपने देश की मुद्रा का प्रयोग करते हैं, रुपये का प्रयोग करते हैं, जबकि जो अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय होता है वह लेन देन में एक से अधिक देशों की मुद्रा का प्रयोग होता है। जैसे अमेरिका से करेंगे तो अमेरिकन डॉलर, ऑस्ट्रेलिया से करेंगे तो ऑस्ट्रेलियन डॉलर, इस प्रकार से अलग अलग देशों से अलग अलग मुद्रा में व्यापार वहाँ पर होता है। अगला है परिवहन के साधन। सुविधा के अनुसार परिवहन का चयन रेल, सड़क व हवाई यात्रा। देखिए, घरेलू व्यवसाय में परिवहन के साधनों का चयन बहुत आसानी से हो जाता है। सुविधा के अनुसार परिवहन के साधनों का चयन किया जा सकता है। रेल, सड़क या वायु मार्ग के द्वारा यहाँ पर व्यवसाय आसानी से संचालित हो सकता है। जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में माल देश सीमाओं से बाहर जाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में जो माल होता है वह देश की सीमाओं के बाहर जाएगा तो वहाँ पर केवल वायु मार्ग और केवल जलमार्ग के द्वारा ही भेजा जा सकता है, केवल समुद्री या हवाई माध्यम से ही भेजा जाता है। इसके अलावा अन्य माध्यमों से बहुत कम देशों के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय कर सकते हैं। जैसे भारत है, भारत अगर बांग्लादेश या नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय करता है तो सड़क मार्ग, रेल मार्ग द्वारा भी कर सकता है, लेकिन ये बहुत कम देशों के साथ ही संभव हो पाता है। भुगतान का प्रकार देखिए, घरेलू व्यवसाय में नकद, चेक और ड्राफ्ट के द्वारा भुगतान किया जा सकता है, आसानी से भुगतान हो जाता है। जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में भुगतान साख पत्र, विनिमय बिल या तार अंतरण द्वारा किया जाता है। कई पद्धतियों के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में भुगतान होता है। परिवहन की लागत घरेलू व्यवसाय में क्योंकि एक देश की सीमाएं हैं तो उस देश के सीमा के अंदर परिवहन की लागत बहुत कम आती है, परिवहन पर बहुत कम खर्चा होता है, काफ़ी कम लागत आती है। जबकि अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय में एक देश से दूसरे देश की दूरी बहुत अधिक होती है, लंबी दूरी के कारण परिवहन की लागत भी बहुत अधिक आती है, अधिक महंगी, क्योंकि लंबी दूरी की डिलीवरी करनी होती है, इस कारण परिवहन पर लागत भी बहुत अधिक आती है। बच्चों, आज हमने इस वीडियो में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को जाना, साथ ही साथ अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के कारणों पर हमने चर्चा की और घरेलू व्यवसाय व अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के बीच के अंतर को भी हमने यहाँ पर समझा है। अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।